हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप बहुत डेडिकेटली तैयार हैं अपना ईएससी की तैयारी के लिए 2024 के लिए। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग एक जनरल स्टडीज़ का बैच लेके आए हैं और उसी के लिए आपके पास ये जो आ रहा है ये एक आपके पास डेमो लेक्चर है, ठीक है। इसमें बहुत कुछ तो सीखने को नहीं है, मगर कुछ मज़ेदार चीज़ें आपको बहुत समझ में आएंगी। और जैसा कि ये लेक्चर रहेगा ऐसे ही पूरा सब्जेक्ट रहेगा बच्चों, पूरा पूरा मज़ेदार रहेगा, लिंक्ड रहेगा, रियल लाइफ से कनेक्टेड रहेगा। तो आइए सीखते हैं कुछ मज़ेदार चीज़ें अबाउट quality management. तो आपके सब्जेक्ट का जो पूरा नाम है वो है स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी प्रैक्टिसेस। मैं जनरली इसे quality management करके पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, ओके। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले बात करते हैं that what is quality, quality क्या है, ठीक है। तो सर क्वालिटी हमें पता है, सर ये बताने की जरूरत नहीं है, हमें बहुत अच्छे से पता है क्वालिटी क्या होता है। क्या पता है? तो बोला कि सर क्वालिटी क्या होती है, जो मुझे जो चीज मान के चलो मैं बाजार में गया, मैं मार्केट में गया और मैंने कोई चीज खरीदी और मुझे क्या है, मुझे सेटिस्फेक्शन मिला, बड़ा सेटिस्फेक्शन मिला खरीद के, ठीक है। इसका मतलब उसकी क्वालिटी क्या है, बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छी है ना, ठीक है, बिल्कुल। एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपकी डिमांड को मीट कर जाए, इसका मतलब वो क्वालिटी में अप टू द मार्क है, अप टू द मार्क है। पर क्या अगर वो आपकी डिमांड को मीट नहीं करता है तो क्या सच में उसकी क्वालिटी खराब है? अब उल्टा चलते हैं ना यार, आपकी डिमांड को मीट नहीं करता पर क्या वो सच में खराब है? क्लियर। अब कोई बोलता है कि सर देखिए, अब ऐसा भी तो हो सकता है ना डिमांड ही बकवास हो, हाँ, कस्टमर की डिमांड ही बकवास है, बोलता है क्या बकवास प्रोडक्ट, अबे बकवास प्रोडक्ट नहीं है, बकवास तुम हो, बकवास कौन है, तुम हो। अब तुम्हें दवाई खानी है और तुम दवाई खाने, दवाई का असर होगा भाई, बॉडी में कोई बीमारी है, दवाई रिलीव क्या करेगी, रिमूव कर देगी उसको। मगर आप बोलते हो दवाई ना मीठी होनी चाहिए, अरे भाई केमिकल है, नहीं भी हो सकता है मीठा, ऐसे कैसे पॉसिबल है? तो आओ चलो दिखाता हूं कि क्वालिटी में कहां कहां दिक्कतें आती हैं बच्चों, क्वालिटी में कहां कहां दिक्कतें आती हैं। तो सबसे पहले ये तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था कि भैया देखो मैंने जो बनाया है ना, जो चीजें हम ढूंढ रहे हैं किसी प्रोडक्ट में, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हम ढूंढ रहे हैं, क्या उसमें वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? अगर है तो वो प्रोडक्ट गुड क्वालिटी है। क्या उसमें डिग्री ऑफ सेटिस्फेक्शन है, degree of satisfaction, degree of excellence है, है तो वो क्या है, गुड क्वालिटी है बच्चों, क्या है वो, गुड क्वालिटी है। मगर मैं आपको क्वालिटी के बारे में कुछ अच्छा चीज पढ़ाता हूँ ना यार, ये क्या है, ये तो सबको पता है, ये तो सबको पता है, ये स्लाइड तो बस भाई सब्जेक्ट का नाम है तो इसलिए रख दिया व्हाट इज क्वालिटी। हम तो कुछ और पढ़ेंगे ना यार, हम तो पढ़ेंगे कि देखो सर, देखो सबसे पहले बात करते हैं क्वालिटी ऑफ क्या है बच्चों, quality of design, quality of design, ठीक है। फिर कहां पर आते हैं सर, फिर हम आते हैं लेट से, फिर अगले मोड पे आते हैं और क्या पढ़ते हैं, फिर हम पढ़ते हैं क्वालिटी ऑफ।
Quality of conformance, quality of conformance. और फिर हम अगले पर आते हैं सर, क्वालिटी ऑफ कॉन्फॉर्मेंस के बाद क्या पढ़ते हैं, क्वालिटी, लेट्स से यहां पर आते हैं और यहां पढ़ते हैं quality of, quality of performance. क्या पढ़ते हैं, क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस। तो मजा तो आपको यहां पर आएगा, मजा तो ये आएगा कि क्वालिटी ऑफ डिजाइन है, क्वालिटी ऑफ कन्फॉर्मेंस है, है क्या। तो सबसे पहले मैंने सोचा, मैंने सोचा कि एक पेन डिजाइन करते हैं, ये हाथ में जो पेन है ना इसी को डिजाइन करते हैं, एक बढ़िया पेन बनाते हैं। तो मैंने इसकी डिजाइनिंग की, इसका डायमीटर कितनी होनी चाहिए, इसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, इसका वेट कितना, ये होगा ना लेंथ, इसका शेप, इसका डायमीटर, इसका वेट, ये सब क्या है, डिजाइन। तो पता चला कि मैंने यार अपनी तरफ से ना डिजाइन एकदम बढ़िया बनाई, बहुत बढ़िया बनाई, बहुत बढ़िया, ठीक है ना, क्लियर है। अब जैसे मैं ही बताता हूं, जिसने भी ये बनाया होगा बेटा मार्केट में धड़ाधड़ बिक रहा है, खूब बिक रहा है ये, ये वाला पॉइंट है ना। मगर अगर देखा जाए तो डिजाइनिंग ओके है, समझना ये बड़ी बड़ी मजेदार चीज मैं आपको समझा रहा हूं। ये क्या है, अरे ये तो ओके है भाई, ओके, मजा आ गया, मजा आ गया, ठीक है। अच्छा जो बनाया, जो मैंने डिजाइन किया था कंप्यूटर पे कैड कैम करके, एनसिस करके, है ना, मैंने बहुत सारे सॉफ्टवेयर वगैरह यूज किया और मैंने इसको डिजाइन कर लिया। डिजाइन करने के बाद मैंने क्या किया, मैंने इसे बोला ये लो भाई मैन्युफैक्चरिंग वालों बनाओ ना यार, जो मैंने डिजाइन किया बनाओ। और उन्होंने पता है क्या किया, मैन्युफैक्चरिंग में भी बिल्कुल परफेक्ट बनाया, मतलब जैसा डिजाइनिंग ने, डिजाइनर ने दिया था बिल्कुल एग्जैक्टली वही रेप्लिका उतार दी। ये भी टफ होता है बच्चों, ये भी टफ है। डिजाइनर ने क्या बनाया और मैन्युफैक्चरर ने क्या बनाया, डिजाइन क्या किया गया था, और क्या वो सच में मैन्युफैक्चरिंग में रेप्लिकेट हो पाया या नहीं हो पाया। तो अगर वो रेप्लिकेट हो गया मैन्युफैक्चरिंग में, तो ध्यान से सुनिए, ये क्या है बेटा, मैन्युफैक्चरिंग। क्वालिटी ऑफ कंफॉर्मेंस कहां पर चेक होती है, ये मैन्युफैक्चरिंग है। क्या है ये, मैन्युफैक्चरिंग। और ये भी क्या है, ओके। क्यों ओके है, क्योंकि इसका जो डिजाइन है और इसकी जो आउटपुट आ रहा है मैन्युफैक्चरिंग का, दोनों मीट कर रहे हैं, एग्जैक्टली वही बनाया गया है जो डिजाइनर ने बोला था। मगर मगर ये कौन है, कस्टमर। कस्टमर के पास प्रोडक्ट पहुंचा, कस्टमर के पास क्या हुआ, प्रोडक्ट पहुंचा बच्चों। कस्टमर ने क्या किया, कस्टमर ने ऐसे मुंह बना लिया, ये देखो ऐसे मुंह बना लिया, ये क्या लेके आ गए हो मेरे पास, बंदर सा मुंह बना लिया, ठीक है। ये क्या लेके आए हो, I am sad. क्या है, I am sad. तो इसका मतलब क्या है भाई, यहां पर क्रॉस कर दो, यहां पर क्या कर दो बच्चों, क्रॉस। अब आप बोलोगे सर डिजाइन भी बढ़िया थी, मैन्युफैक्चरिंग भी बढ़िया हुई है, फिर ये क्या हो गया, ये क्वालिटी ऑफ परफॉर्मेंस ये कैसे खराब हो गई। तो इसका जरा प्रैक्टिकल सा एग्जांपल बताता हूं, प्रैक्टिकल है ना, यहां लिख दूं अनहैप्पी, बड़ा घटिया सा मुंह बना रखा है, अनहैप्पी। कस्टमर क्या है, अनहैप्पी। तो इसका मतलब क्वालिटी ऑफ डिजाइन ओके है, क्वालिटी ऑफ कंफॉर्मेंस ओके है, पर quality of performance not okay है, नॉट ओके, ठीक है। अब इसका एक छोटा सा लॉजिक बताता हूं आपको, बिल्कुल छोटा सा लॉजिक, ठीक है।
अगर मान के चलो आप लोग, आप लोगों को ही बताता हूँ, ये पेन की बात कर रहे थे ना हम, अगर इस पेन में आप लोग ध्यान से देखना, इस पेन में इस जगह पर, इस जगह पर अगर थोड़ी एक रबड़ चढ़ा के दे देते या ग्रिपिंग इसे थोड़ा सा यहाँ पर खुदरा कर देते, ग्रिपिंग होती, ग्रिपिंग, तो कैसा रहता, तो कैसा रहता? कस्टमर बोलता है, कस्टमर क्यों अनहैप्पी है बताओ? बोलता है यार तुमने पेन इतना स्मूथ बना दिया है, फिसलता है हाथ से, क्या होता है, फिसलता है, कस्टमर अनहैप्पी। आप बोलोगे सर कस्टमर की बात जायज़ तो है, पर बेटा एक चीज़ और बता दूं, ये वाला फैक्टर भी डिजाइनर यू अपना सोच के चुका है। अगर कस्टमर सोच रहा है तो आपको क्या लग रहा है आजकल की जो कंपनीज है वो डिजाइनर बैठा के बैठी है, उन लोगों ने नहीं सोचा होगा। मगर अगर जैसे कि हम लोग चार चार पाँच पाँच छः छः, हम लोग बारह बारह घंटे भी क्लास लेते हैं सैटरडे संडे में, अगर इसको खुदरा कर दोगे ना बेटा, खुदरा, तो यहाँ पर पेन होना शुरू हो जाएगा, निशान बनने शुरू हो जाएंगे यहाँ पर। समझ में बात आती है नहीं आती है? ठीक है, तो इसका मतलब आपको क्या बताया कि कस्टमर जो है, कस्टमर हो सकता है अनहैप्पी हो, मगर it doesn't mean, it doesn't mean कि तुम्हारी क्वालिटी में कोई दिक्कत है, डिजाइनिंग कन्फॉर्मेंस में। मगर बोलोगे यार सर अल्टीमेटली हमें क्या करना है, हमें तो कस्टमर को सेटिस्फाई करना है ना। अगर customer is unhappy then who is going to buy my project, my design is waste, my manufacturing is also waste if customer is unhappy. तो पहली बात सुनो, एक चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा जिसमें बोला जाएगा कि देखो भाई दुनिया के अगर मान के चलो ईश्वर भी आ जाए, भगवान भी आ जाए और बोले कि देख बेटा मैं तेरे लिए प्रोडक्ट बना के लाया हूं, तो अभी आपको बता रहा हूं उसमें भी क्या होगा, उसमें भी दस लाख में से, ध्यान से सुनना, दस लाख में से थ्री पॉइंट फोर लोग, आप बोलोगे सर थ्री पॉइंट फोर क्या होते हैं, सुनना ध्यान से, दस लाख में से फोर लोग बोल देता हूं, चार लोग, ठीक है ना, क्या होगा बेटा, दस लाख में से चार लोग पता है क्या बोलेंगे, अरे सर ये तो बेकार है, भगवान भी पता नहीं क्या क्या बनाते रहते हैं, क्या दुनिया बना दी, क्या बेकार है ना। समझे बात या नहीं समझे? पता है वो क्या पढ़ा रहा हूं अभी मैं आपको, क्या बताया कि सारे कस्टमर को सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता। पहले तो क्वालिटीज के कैटेगरी है बच्चों, क्या है क्वालिटीज की कैटेगरी है, बहुत बड़े बड़े चैप्टर हैं, बहुत अच्छे अच्छे चैप्टर्स हैं, मगर आपको बताता हूं कि ये कॉन्सेप्ट आएगा, इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है। ये, ये मैं हर साल पढ़ाता हूं बेटा। लास्ट ईयर सीधे मेरे नोट से, लास्ट ईयर सीधे मेरे नोट से सिक्स क्वेश्चंस उठ के आए थे, सिक्स क्वेश्चंस केवल नोट से क्वालिटी के। मेरे ख्याल से जहां तक मुझे याद है टोटल सेवन या एट क्वेश्चंस आए थे क्वालिटी से, जिसमें कि सिक्स तो डायरेक्ट थे, मतलब उसमें बच्चे को कुछ सोचना ही नहीं है, खटाखट टिक किया आगे बढ़ो। दो में सोचना था वो भी नोट्स में से सोचा जा सकता है, बहुत आराम से, बहुत आराम से सोचा जा सकता था, ठीक है ना, क्लियर। तो फुल मार्क्स लेके आए बच्चे, क्वालिटी में फुल मार्क्स लेके आए थे, ठीक है। ये देखो सिक्स सिग्मा, अब ये सिक्स सिग्मा क्या बोलता है, सिक्स सिग्मा उन्हीं लोगों की बात करता है जो भगवान ने, भगवान में भी कमी निकालते हैं, समझे क्या बोलता है ये, ये बोलता है three point four defectives, three four four defectives out of, out of one million, one million मतलब ten lakhs product, out of ten lakhs product.
ये ठीक है। तो आपने क्या क्या देखा, आपने देखा क्वालिटी क्या होती है, पर वो छोड़ो, हमने क्वालिटी के कैटेगरी की बात की। अगर हम ये भी बात करेंगे गुड क्वालिटी, क्वालिटी भी जैसे मैंने आपको बताया ना प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में मैंने आपको बताया, अगर आपने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का डेमो लेक्चर देखा होगा तो मैंने आपको बताया था कि रिस्क जो होता है वो पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। मतलब रिस्क अच्छा भी होता है, रिस्क हमेशा बुरा नहीं होता, अच्छा भी होता है, क्या होता है, बुरा भी होता है। ऐसी बेटा क्वालिटी भी क्या होती है, अच्छी भी होती है, बुरी भी होती है। तो अच्छी क्वालिटी को कैसे अचीव किया जाता है और बुरी क्वालिटी से कैसा निपटा जाता है, ये स्ट्रेटजीज है हमारी स्ट्रेटजीज जो हम इस सब्जेक्ट में पढ़ेंगे। मगर सबसे पहले आते हैं कि सर ये बात तो समझ में आती है, ये सिक्स सिग्मा भी समझ में आता है कि भाई देखो सारे कस्टमर्स को कभी हैप्पी नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। मगर अगर आप मान के चलिए फोर, फोर अगर कस्टमर आपके टेन लाख में दुखी भी हैं, कहते हैं भाई तुम्हारा प्रोडक्ट बेकार है, तो अभी आप लोग सिक्स सिग्मा कंपनी है। तो मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा, सिक्स सिग्मा कंपनी एक्चुअल में होता क्या है और कैसे हम लोग बताएंगे, कैसे हम एक्सपेरिमेंटली बता सकते हैं कि ये इस कंपनी को सिक्स सिग्मा सर्टिफिकेट मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। इतनी क्वालिटी स्किल आपके अंदर डेवलप कर दी जाएगी, पक्का पक्का कर दी जाएगी। और लेक्चर, जिस लेक्चर में पूरा सिक्स सिग्मा पढ़ाऊंगा, आप उस लेक्चर के बाद बोलेंगे सर हमें भेज दो कंपनी में, हम बता देंगे सिक्स सिग्मा है या नहीं है, ठीक है। वो जो क्वालिटी के आते हैं ना बड़े बड़े, लेट से आप बोल सकते हैं ऑफिसर्स टाइप आते हैं, बोलते हैं हम चेक करेंगे, अरे कुछ नहीं है उसमें चेक करने, फालतू बकवास करते रहते हैं। आप अनपढ़ लोगों को, अनजान लोगों को बेवकूफ़ बनाना तो आसान होता है ना, उन्हें बोलते हैं तुम्हारी ये क्वालिटी खराब है, वो क्वालिटी खराब है। अरे मैं आप ही को इतना डेवलप कर दूंगा, आप बिना किसी क्वालिटी डिपार्टमेंट में काम किए क्वालिटी डिपार्टमेंट वाले को हरा देंगे, हरा देंगे, सुन लीजिए ध्यान से, ठीक है। ओके देखो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आते हैं कि सर अगर मैं उन लोगों को हराना चाहता हूँ, मतलब मैं क्वालिटी में अपना परफेक्शन करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे पहले जब मैं लेक्चर शुरू करूंगा तो आपको क्या पढ़ाऊंगा, सेवन टूल्स पढ़ाऊंगा बेटा। ये वो सेवन टूल्स हैं जिससे कि 95% क्वालिटी की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाती हैं, है ना। चेक शीट होती है, पैरेटो चार्ट होता है, हिस्टोग्राम है, स्कैटर्ड डायग्राम है, स्ट्रेटिफिकेशन टेक्निक है, रूट कॉज एनालिसिस, इसी को बोलते हैं root cause analysis diagram, cause effect है ना, इसी का दूसरा नाम क्या है बेटा, रूट कॉज एनालिसिस डायग्राम होता है। और क्या होता है, कंट्रोल चार्ट्स होते हैं, कंट्रोल चार्ट्स। तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको ब्रीफ में, ब्रीफ में कुछ चीजों के बारे में बात करूंगा, कुछ चीजों के बारे में। जैसे एक प-, एक पॉइंट पकड़ते हैं, स्ट्रेटिफिकेशन। सर ये बाकियों से क्यों अलग है, बाकियों से क्यों अलग है? तो स्ट्रेटिफिकेशन क्या बोला, ध्यान से सुनो। स्ट्रेटिफिकेशन बोला कि तुम्हें क्वालिटी चेक करनी है, क्वालिटी चेक करनी है, प्रोडक्ट खराब आया, अभी अभी मशीन, मशीन से क्या आया है, अभी अभी मशीन से प्रोडक्ट खराब आया है, खराब, समझना, बड़ा प्यारा सा एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। अच्छा प्रोडक्ट खराब आया है, अब इसका कॉज तो पता लगाना पड़ेगा ना कि यार इसका कॉज क्या है, कि खराब क्यों आया, क्या मशीन खराब थी, क्या रॉ मटेरियल खराब था, या क्या पता लाइट का फ्लक्चुएशन हुआ था, क्या मशीन में वाइब्रेशन है, या फिर हो सकता है जो वर्कर काम कर रहा है वो स्किल्ड नहीं है, वो स्किल्ड नहीं है। समझ में बात आई? तो बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं, बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं कि हमने जो प्रोडक्ट बनाया वो डिफेक्टिव आया। अब वो डिफेक्टिव आया, उसको क्या करना है, उसमें से मेन कॉज ढूंढ के निकालना है जिस पर कि एक्शन लेना है।
तो स्ट्रेटिफिकेशन क्या बोला, देखो स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में एक बड़ी मजेदार चीज सिखाऊँगा आपको, मजा आ जाएगा आपको। स्ट्रेटिफिकेशन ये बोलता है, ये बोलता है let us find out, let us find out that, let us find out that, let us check, let us check that is there any problem, that is there any problem in machine. क्या मशीन की वजह से प्रोडक्ट डिफेक्टिव आ रहा है, क्या मशीन की, क्या मशीन में कोई गड़बड़ी है, क्या हम ये चेक करके देख सकते हैं कि ये जो डिफेक्टिव आया कहीं इसमें मशीन का रोल तो नहीं है, कहीं मशीन ने खराब निकाला हो, क्या पता रॉ मटेरियल अच्छा हो। तो ध्यान से सुनो क्या करना है। इस स्ट्रेटिफिकेशन ने बोला, जैसे बॉस आए, मैं काम कर रहा था मशीन पे, मशीन पे काम कर रहा था, ठीक है ना, और मैंने एक प्रोडक्ट बनाया, बोले ए तुम क्या खराब प्रोडक्ट बना दिए, क्या करते रहते हो तुम, ठीक है, बेवकूफ इंसान, चलो हटो तुम, अरे रामू तुम आओ, तुम चलाओ मशीन को, तुम चलाओ मशीन को। अब जरा गौर से सुनना, मुझे हटा दिया, रामू ने मशीन चलाई, रामू ने मशीन चलाई और तब भी डिफेक्टिव आया, तब भी डिफेक्टिव आया, सुन लो ध्यान से, तब भी प्रोडक्ट क्या है, डिफेक्टिव आया। समझ में बात आती है, ठीक है। अच्छा पता है हुआ क्या, हुआ क्या, मैंने जो रॉ मटेरियल लिया था वो सप्लायर ए से आया था, और रामू ने जो रॉ मटेरियल उठा लिया, रामू ने जो रॉ मटेरियल, शेप वही है मगर मटेरियल की कैटेगरी जो, जो उसकी रिफाइननेस है वो तो अलग-अलग हो सकती है ना। मैंने तो सप्लायर ए वाला मटेरियल उठा के कप बनाया था, कप, रामू ने सप्लायर बी का रॉ मटेरियल उठा के कप बना लिया, कप आया, कप अभी भी डिफेक्टिव आया, कप अभी भी डिफेक्टिव आया। अब ध्यान से सुनो, चक्कर ये पड़ गया कि अभी तक कोई ये नहीं पता लगा पा रहा है कि रॉ मटेरियल की, की वजह से खराबी हुई है, रॉ मटेरियल खराब है क्या, क्या, क्या बंदा जो वर्कर है उसकी वजह से खराबी हुई है, या मशीन में वाइब्रेशन इसकी वजह से खराबी हुई है। तो जरा खुद ही सोच के बताओ, आप तो मैथ्स भी पढ़ते हो बच्चों, खुद ही सोच के बताओ, अगर तुम ये पता लगा-, लगाना चाहते हो, एफ इज द, सुनो ध्यान से, एफ इज द या Y is the function of, Y is the function of X Y Z, और तुम ये पता लगाना चाहते हो कि जेड का, जेड का क्या इंपैक्ट है वाई पर, जेड में चेंज होने से वाई पे क्या इंपैक्ट आता है, तो याद रखना उस टाइम एक्स और वाई को क्या रखते हैं, कांस्टेंट रखते हैं। क्या रखते हैं बच्चों? तो अगर मैं क्या निकालना चाहता हूं, जेड का इंपैक्ट, उस टाइम मैं क्या रखूँगा, एक्स और वाई को क्या रखूँगा, कांस्टेंट, कांस्टेंट रखूँगा, और तब मैं यहाँ पर वैल्यू निकालूँगा। तब मुझे पता चलेगा कि क्या चीजें जो चेंज हो रही हैं, क्या जेड का चेंज रोल है क्या इसमें। तो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं स्ट्रेटिफिकेशन में कि ध्यान से सुनो, अगर आप मशीन का पता लगाना चाहते हैं, machine. अगर आप ये पता लगाना चाहते हैं तो use the, use the same raw material, same raw material, है ना, मटेरियल का मटेरियल चेंज नहीं होना चाहिए। Use, use same worker, use same worker, also use, also use same other resources. अगर कोई और भी रिसोर्सेज रहे होंगे, क्या रहेंगे, other resources. Then, then compare the, compare the few outputs, compare the few outputs coming from, coming from machine. क्यों भाई समझ में आया? पता चला तुम सारी चीजें क्या कर रहे हो, तुम सारी चीजें चेंज कर दे रहे हो। क्या कर रहे हो बेटा, आप लोग सारी चीजें चेंज कर दे रहे हो। समझ में बात आई? अब सारी चीजें अगर चेंज कर दोगे तो कैसे पता चलेगा कि the problem is due to the worker और it is coming out because of the raw material, let's say, low cat, low, uh, uh, subgrade material आपके पास है, या आप कैसे पता लगाएँगे कि it is happening because of machine. So please remember, if there are number of factors which can influence the quality of the product, clear, which can influence the quality of the product. In that case, please remember, or except one, all other parameters are to be kept constant if you want to find out the impact of this single parameter on the machine output. Are you getting this point or not? Clear? तो ये तरीका हुआ हमारे किसका, ये तरीका हुआ हमारा पता लगाने का। तो stratification is that technique which is what, which is focusing on one to one relation, one to one relation. Now come to the next one, now come to the next one. अगर हम अगले पर आते हैं बेटा, तो यहाँ देखो सेवन टूल्स में ये क्या था हमारे पास, ये कुछ बता रहा हूँ वही से मैं सेवन में से दो टूल्स आपको डिस्कस करूँगा। एक स्ट्रेटिफिकेशन मैंने आपको ब्रीफ में बताया कि क्या बातें करता है, तो ऑप्शंस कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। एक स्टेटमेंट दे देगा, one to one relation is emphasized by, yes used by which one of the, which one of the, uh, quality tools. Options दे देगा, checklist, Pareto, stratification, cause effect, लगा लेंगे ना, हर एक की अपनी कुछ स्पेशलाइजेशन है। And these seven tools are very very important, very very important. तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि देखो क्या लिखा है, these seven tools can solve the 95% of the quality problems. ठीक है सर, बाकी 5% का क्या करते हैं, पढ़ेंगे ना बाकी 5% का, लास्ट स्टेटमेंट पढ़ो ना यार। More advance tools are needed only for the remaining 5% problem. केवल बाकी जो 5% प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए एडवांस टूल्स मैं आपको पढ़ाऊँगा, जैसे वाई वाई एनालिसिस पढ़ाऊँगा, अ, अ, four W and one H analysis पढ़ाऊंगा, है ना। एनालिसिस हम लोग बहुत तरह के एनालिसिस पढ़ेंगे और ये बहुत ही टेक्निकल सब्जेक्ट्स हैं। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और quality management सारे सब्जेक्ट्स को अगर बनाया जाए तो टेक्निकली पढ़ाया जा सकता है, ठीक है ना। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, एक और देखते हैं ना यार, एक और बढ़िया सा पॉइंट देखते हैं यहाँ पर, ये देखते हैं कितने सेवन टूल्स है ना, फिर से एक बार दिखा रहा हूँ बच्चों, सेवन टूल्स में से देखना मैं आपसे कौन कौन से आज डिस्कस कर रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा मैं ब्रीफ में आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। एक मैं स्ट्रेटिफिकेशन डिस्कस कर रहा हूँ बच्चों, और एक हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, क्वांट कंट्रोल चार्ट्स कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, कंट्रोल चार्ट्स। अब ये कंट्रोल चार्ट्स भी बड़ा बेहतरीन है और सबसे बड़ा पार्ट है। क्या है, सबसे बड़ा पार्ट है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर देखते हैं बेटा कंट्रोल चार्ट्स में अपने पास क्या है भाई। हाँ ये रहा। अब दो तरह के कंट्रोल चार्ट्स हैं, एक क्या है वेरिएबल चार्ट और एक क्या है बच्चों एट्रीब्यूट चार्ट। वेरिएबल चार्ट और एट्रीब्यूट चार्ट। अब ये वेरिएबल चार्ट क्या होता है? वेरिएबल चार्ट होता है जब आप वर्नियर कैलिपर लेके, ध्यान से सुनिए, आपने स्केल लिया और आप चेक कर रहे हैं कि जैसे मान के चलो डिमांड क्या है, डिमांड क्या है ये देखिएगा, यहां पर आते हैं कस्टमर डिमांड, क्या है यहां पर कस्टमर डिमांड। कस्टमर डिमांड की बात करता हूं, मान के चलो वो शेफ्ट मांग रहा है, क्या है शेफ्ट ऑफ साइज, साइज क्या है बेटा, डायामीटर बता रहा हूं आपको, diameter, diameter 50 plus minus point zero two M M, 50 plus minus point zero two M M, ये क्या है बच्चों, ये डायामीटर कस्टमर मांग रहा है। अब मशीन से शेफ्ट निकल के आ रहे हैं, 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 और आप हर एक को क्या कर रहे हैं, वर्नियर कैलिपर डिवाइस होती है। आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपने फर्स्ट सेमेस्टर में का तो सभी ने किया होगा ना वर्कशॉप, तो आपने देखा होगा वर्नियर कैलिपर लीस्ट काउंट वगैरह होता है उसमें, ठीक है। तो आप वर्नियर कैलिपर से हर शेफ्ट की डायमेंशन नाप रहे हैं और फिर आप बता रहे हैं कि ये, ये, ये 49.98 टू 50.02 mm के बीच में है या नहीं है। 49.98, भाई ये सोच के देखो ना, ये क्या है सर, ये, ये क्या दे रखा है प्लस माइनस, अरे भाई ये टॉलरेंस लिमिट है। कोई भी दुनिया में कोई ऐसा नहीं होता जो 50 mm का लगातार क्या करे, फिर 50 mm का लगातार आपको शेफ्ट बना के दे दे। मशीन में थोड़ा बहुत वाइब्रेशन होता है, कुछ ऐसे अनकंट्रोलेबल पैरामीटर्स होते हैं जिनकी वजह से हम हमेशा 50 mm नहीं बना सकते। So what is the tolerance limit which can be bear by the customer? बोलता है अगर थोड़ा बहुत ऊपर उन्नीस बीस होगा ना तो भी नट एंड बोल्ट सेट हो जाएगा, बहुत ऐसा नहीं कि नट में बोल्ट फंसेगा नहीं, फंस जाएगा अगर थोड़ा उन्नीस बीस होगा तो। चलो ठीक है, हम मान लेते हैं, कस्टमर की बात मान लेते हैं, ठीक है ना। तो हमने यहाँ पर क्या देखा बेटा, हमने देखा कि ये कस्टमर की डिमांड है। ये क्या बोलता है, ये वेरिएबल चार्ट्स क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं कि भाई वर्नियर कैलिपर लेके आओ। क्या लेके आओ, वर्नियर कैलिपर लेके आओ।
और नापो। क्या करो, शेफ्ट नापो, नाप नाप के बताओ कस्टमर को, भाई ये सही है, ये गलत है, ये गलत है, ये सही है, नापो। अरे कौन यार वर्नियर कैलिपर से शेफ्ट नापने में कौन इतना सरदर्द करेगा, ठीक है। क्या हुआ, आप में से एक बंदे ने क्या किया, आपने मान के चलो एक नाम ले लेते हैं, लेट्स से दिनेश। दिनेश ने क्या किया, दिनेश ने हमें सजेस्ट किया कि सर ये सब वर्नियर कैलिपर छोड़ो, मैं आपको क्या करता हूँ, मैं आपको दो रिंग बना के दे देता हूँ। क्या बना के दे देता हूँ, दो रिंग, दो रिंग, ध्यान से सुनो, रिंग उसको बोलते हैं gauges, go and no go gauges. ये एक तरह की रिंग है बच्चों, रिंग, ध्यान से देखना कैसी रिंग है, मजा आएगा आपको ये सब पढ़ने में, ठीक है। ये देखो, ये रिंग है जिसका डायामीटर, जिसका डायामीटर कितना है बच्चों, लेट्स से 49.98। और एक और रिंग है, बड़ी कर देते हैं, इसका डायामीटर कितना है बच्चों, इसका डायामीटर है 50.02 mm। ये दो रिंग दे दी है, रिंग। बोलता है सर हो गया काम, क्या करना है। ये देखो बेटा ध्यान से सुनना, आपको बताना है कौन सा गो गेज है कौन सा नो गो गेज है। अगर ये शाफ्ट, अगर ये शाफ्ट सही है और कस्टमर इसे खरीद लेगा तो इसको चेक करने का तरीका बताता हूं। चेक, मैंने क्या किया, ये जो शाफ्ट है इसको ध्यान से समझना, मैंने जो रिंग लिया वो क्या है, 50.02 वाली है, 50.02। सोच के बताओ और ध्यान से सुनो, इसके बीच में होना चाहिए, कस्टमर तभी खरीदेगा जब आपका जो शाफ्ट का डायमेंशन है वो इसके बीच में है। समझ में बात आती है? तो चलो आओ दिखाता हूं, गौर से देखो, यहां दिखाता हूं। ये क्या है बेटा, ये देखिए 50.02 से चला गया, चला गया, 50.02 वाली रिंग से क्या हुआ, पास कर गया। इसका मतलब 50.02 से छोटा है, 50.02 से छोटा है, छोटा है, और हमें चाहिए भी छोटा, तो इसका मतलब 50.02 क्या है, ये आपका कैसा गेज है बेटा, इसमें से चले जाना चाहिए, ये गो गेज है। क्या है बच्चों, गो गेज। और क्या हुआ, ये जो है आपका ये इसमें से नहीं जाना चाहिए, फंस जाना चाहिए, इसमें फंस जाए, नहीं जा रहा, जा ही नहीं रहा, 49.98 से नहीं जा रहा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये शाफ्ट क्या है, 49.98 से बड़ा है, क्योंकि उस, उस रिंग के साइज में से जा ही नहीं रहा। तो इसका मतलब ये क्या है, ये नो गो गेज है, नो गो गेज है। अब सोचो वर्नियर कैलिपर लेके कौन इतना दिमाग मारेगा, ध्यान से सुनो, नो गो गेज में से नहीं जाना चाहिए, नो गो गेज में फंस गया और गो गेज से चला गया, बढ़िया है, दे दो कस्टमर को, बढ़िया हो गया काम। कितना, कितनी देर लगी? अगर मैं वर्नियर कैलिपर से नाप के फिर उसका लीस्ट काउंट निकाल के लीस्ट काउंट में मल्टीप्लाई करके ऐसा करके वैसा करके सर दर्द करके अगर कराऊंगा तो सर दर्द, सुनो ध्यान से, ये रहा सर दर्द मेथड, और ये रहा फनी मेथड। अरे क्या यार, रिंग में से डालो नहीं गया तो नो गो गेज में से नहीं, गो गेज में से चला जाए और नो गो गेज में से ना जाए, इसका मतलब बढ़िया है। कितनी देर में चेक हो जाएगा सर? इसे तो हम फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में चेक कर देंगे। रिंग तो पकड़ी है, लिया फटाक से डाला, हो गया काम, समझे? तो इसका मतलब दो तरह से कंट्रोल चार्ट्स बनाए जाते हैं। कंट्रोल चार्ट्स ये बताते हैं कि जो हमारा प्रोडक्शन हो रहा है ना, कहीं वो इस लिमिट के बाहर तो नहीं है, कहीं वो 50.02 के ऊपर तो नहीं चले गए, कहीं हम 49.98 से नीचे तो नहीं चले गए। और चले जा सकते हैं, जाते हैं कंट्रोल चार्ट्स में भी हम 50.02 से ऊपर जाते हैं, 49 पॉइंट, मगर कितना जा रहे हैं, कहीं हजारों में, मान के चलो 10 लाख में अगर दो प्रोडक्ट हमारे ऊपर नीचे हो जा रहे हैं, या तो बड़ा बन जा रहा है या छोटा बन जा रहा है, चलेगा ना यार, चलेगा। मगर अगर 10 लाख में पता चला 1 लाख खराब बन रहे हैं, मैं कहता हूँ 10,000 खराब बन रहे हैं, it is the matter of worry and you have to take the corrective action. तो मैं जब आगे के लेक्चर्स पढ़ाऊंगा तो आपको बताऊंगा that what action is to be taken and from where you are getting the indication. Chart पे कैसा दिखता होगा, चार्ट पे कैसा दिखता होगा जिससे कि हमें इंडिकेशन मिलता हो, और क्या सर डिफेक्टिव बनने के बाद हमें करेक्टिव एक्शन लेना है, या हम ऐसा भी कर सकते हैं शुरू में ही पता चल जाए कि यार ये तो नहीं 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 कुछ गलत होने वाला है, डिफेक्टिव प्रोड्यूस होने वाला है। क्या डिफेक्टिव प्रोड्यूस होने से पहले ही हम प्रिवेंटिव एक्शन ले सकते हैं? फेलियर के बाद आपने अगर सही किया तो वो करेक्टिव एक्शन है, क्योंकि अब आप करेक्ट कर रहे हैं, कुछ चीज़ें गलत हो चुकी हैं। क्या मैं प्रिवेंटिव एक्शन ले सकता हूं सर? क्या तो क्या मैं प्रिवेंटिव मेंटेनेंस पे जा सकता हूं? क्या मैं प्रिवेंटिव क्वालिटी अप्रोच पे जा सकता हूं? तो बहुत सारी चीज़ें हम सीखेंगे इसमें बेटा, बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें सीखेंगे, ठीक है ना। क्लियर है, समझ में बात आती है? तो चलो आगे देखते हैं। हमने देखा तो इसके बाद इसके भी कैटेगरीज हैं, एक्स चार्ट, आर चार्ट, बहुत सारी चीज़ें हैं। मगर मैं तुम्हें गो और नो गो गेज के बारे में बड़ी मज़ेदार चीज़ बताता हूँ, बहुत मज़ेदार चीज़, ठीक है। ये पी चार्ट क्या है, एन पी चार्ट क्या है, सी चार्ट क्या है, पहले इन तीनों के बारे में बात करते हैं। आओ चलो देखते हैं, क्या देखते हैं बच्चों, पी चार्ट देखते हैं। पी चार्ट क्या है ये? प्रोपोर्शनल, प्रपोर्शन चार्ट है ना, प्रपोर्शन चार्ट, ठीक है। एक क्या है हमारे पास, एनपी चार्ट, एनपी चार्ट ये क्या है, नंबर, या पूरा बोल दें, number proportion of, proportion of defective charts, proportion of defective charts. ये क्या है बच्चों, ये नंबर ऑफ डिफेक्टिव चार्ट्स है, नंबर ऑफ डिफेक्टिव चार्ट्स, ठीक है। और क्या है हमारे पास, एक है हमारे पास सी चार्ट। यू चार्ट मैं अभी आपको नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो P chart, N P chart और क्या है, सी चार्ट। सी चार्ट क्या है बच्चों, this is number of defects, number of defects chart. आप बोलेंगे सर ये अंतर क्या है, है ना, तो चार्ट ही लिखना चाहिए था, नंबर ऑफ तो देखो ये है क्या बच्चों, आपको इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। ये इतनी मज़ेदार चीज़ है, इतनी बढ़िया चीज़ है। मान के चलो हम किसी शादी में गए और शादी में क्या हुआ, शादी में लेट से अनुजा ने बोला, अनुजा ने, अनुजा अपना लेट से सब्जियां थी, पांच तरह की सब्जियां थी बेटा, पांच तरह की, पालक पनीर है ना, शाही पनीर, लेट से गोभी गोभी पनीर मसाला, ठीक है, और दम आलू और दाल मखनी। हाँ सर नाम, हाँ मुझे खाने का शौक है, खाना बनाने का भी शौक है, उतना अच्छा नहीं बनाना नहीं आता, पर फिर भी अप टू द मार्क आता है, ठीक है। तो क्या हुआ बच्चों, अनुजा ने आके बोला सर मैंने पांचों सब्जियां क्या टेस्ट की, पांचों सब्जियां टेस्ट की। बोलती है सर इसमें फोर्टी परसेंट सब्जियां डिफेक्टिव हैं, फोर्टी परसेंट सब्जियां डिफेक्टिव हैं, डिफेक्टिव, ध्यान से सुनना, उसने परसेंटेज में बात की है, percentage forty percent proportion of defective chart. क्या बनाया उसने, पी चार्ट। बनाएंगे क्लास जब करेंगे तब बनाएंगे ना, मगर क्या बनाया अनुजा ने, क्या बनाया, फोर्टी परसेंट डिफेक्टिव है। इतने में राम आ गया, राम ने आके बोला कि क्या अनुजा तुम फालतू में इतना कॉम्प्लिकेटेड करके बात करती हो, ठीक है। राम बोलता है सर सीधा सीधे बताता हूं, पांच में से दो सब्जियां टेस्टी नहीं है। वो फोर्टी परसेंट बोल रही थी, बोलता है सर पांच में से ना दो सब्जियां डिफेक्टिव हैं, डिफेक्टिव अच्छी नहीं है सर, टेस्ट नहीं आ रहा। जरा बताओ राम ने कौन सा चार्ट बनाया, राम ने किसे रेफर किया, एनपी चार्ट को, एनपी चार्ट को। समझ में बात आई। अब बात चली कि सर पी चार्ट और एनपी चार्ट, पी चार्ट और एनपी चार्ट ये अलग अलग कैसे, ये तो बात तो एक ही चल रही है। एक बोल रहा है फोर्टी परसेंट इफेक्टिव है, एक बोल रहा है दो सब्जियां डिफेक्टिव है, तो पांच में से फोर्टी परसेंट उठाओ या पांच में से दो सब्जियां उठाओ, बात तो एक ही रही, तो फिर ये अलग अलग क्यों बनाए गए? तो डिटेल में तो बाद में बताता हूं, पर मैं तुम्हें एक चीज समझाता हूं, ध्यान से सुनना। मान के चलो मेरी मदर कहीं जा रही थी, बोली एक काम करियो अमित, थोड़ा सा पूड़ियाँ बना दियो। अच्छा मैं बताता हूँ, ये ये सब रियल कहानी है, ये मैं ऐसी बना ऐसे मन से नहीं सुनाता बना बना के। जैसे जब कन्या लांगरा होते हैं ना, जब लेट से जब नवरात्रि चलते हैं तो नवे दिन क्या होता है, बच्चों को खाना खिलाना होता है। तो क्या होता था, छोटे थे जब हम, छोटे मतलब ठीक ठाक दसवीं बारहवीं में थे, तो मम्मी क्या करती थी, मम्मी सब्जी वब्जी बना देती थी, हलवा चना बना देती थी, और फिर क्या करती थी, बोलती थी जब तक तू पूड़ी सेक तब तक मैं बच्चों को बुला लाती हूँ। तो मैं पूड़ियाँ सेकता था, मतलब घर के काम में बढ़िया से करता था अच्छे से, तो मैं पूड़ियाँ सेकता था, समझ में बात है। तो मम्मी जब तक बना, पता चला मम्मी बड़ी जल्दी से, बच्चे बाहर से निकल रहे थे, मम्मी ने बड़े बच्चों जल्दी आ जाओ, हमारे यहाँ आ जाओ, ऐसे चलता है ना, हमारे यहाँ आ जाओ पहले। तो मम्मी पकड़ लाई। मैं अभी क्या हुआ था, मैंने पहली पूड़ी डाली थी और मुझे पता चला बेटा तेल उतना गर्म हुआ ही नहीं था, फिर भी मैंने डाल दी। होता है ना चिप्स जब तलते हो तो पहला चिप्स खराब करते ही करते हो आप लोग, मैं भी करता था, ठीक है। तो क्या हुआ, मैंने पूड़ी डाली और जैसी मैंने पूड़ी डाली बेटा पता चला तेल उतना गर्म नहीं था, पूड़ी फूली नहीं। इतनी देर में मम्मी ले आई बच्चों को, मम्मी बोली तू हट जरा मैं देखती हूँ, क्या गधा है यार तू, क्या करता रहता है, तुझे एक तो पूड़ी बनानी नहीं आती।
अरे यार अभी एक ही पूड़ी तो बनाई है, एक ही पूड़ी बनाई है और मम्मी क्या बोलती है, मम्मी बोलती है सारे बच्चों को देखो इसको हंड्रेड परसेंट पूड़ियां पूड़ियां खराब बनाता है। क्या बनाता है? हंड्रेड परसेंट पूड़ियां पूड़ियां खराब बनाता है। यार एक चीज बताओ, मम्मी ने मेरी महा बेइज्जती कर दी या नहीं कर दी? माँ ने मेरी माँ बेइज्जती कर दी, कैसे कर दी? <laughs> माँ बाप क्या बेइज्जती करेंगे बेटा, वो तो प्यार करते हैं। मगर ध्यान से सोचो, अभी एक ही पूड़ी बनाई है और मम्मी ने सबको बोल दिया हंड्रेड परसेंट पूड़ी खराब है, हंड्रेड परसेंट पूड़ी खराब बनाता है। मम्मी ने पी चार्ट लगा दिया। मुझे एक चीज ईमानदारी से सोच के बताओ, क्या मम्मी ने सही किया? अगर मम्मी को बता नहीं था तो कम से कम एनपी चार्ट लगा लेती ना यार, एनपी चार्ट लगा लेती, बता देती कि एक पूड़ी खराब बनाई है, सब में हंड्रेड परसेंट हंड्रेड। तो यही तो अंतर है, यही तो रियल लाइफ में अंतर है कि कब एनपी लगाएंगे कब पी लगाएंगे। सीखेंगे ना लेक्चर में, सीखेंगे भाई पूरी तरीके से। मगर ये तो रही हो गई अनुजा और राम की बात। अनुजा बोलती है फोर्टी परसेंट सब्जियां खराब है, राम बोलता है कि नहीं सर दो पर दो सब्जियां खराब है पांच में से। अब एक अपना एक और भी बंदा है, पता चला लखन आया, लखन लखन आया, लखन से मैंने पूछा और भाई खाना पीना सही कर, प्लेट भर रखी है, हाँ दही बड़े का दही इधर उधर तैर रहा है, चावलों में घुस रहा है, ठीक है। मैंने कहा और बता सब्जी कैसी बनी है। एक अलग लेवल पे चला गया, अनुजा अलग है, राम अलग है। लखन का सुनो ध्यान से, लखन का लेवल देखो क्या बोल रहा है। बोलता है सर ये कोई मटर पनीर है ना, इसमें पनीर बचा है, मटर मटर बची है सर, खा के देखो सर इतना ज्यादा मिर्च कर रखी है, इतनी ज्यादा मिर्च कर रखी है मटर पनीर में कि आदमी का गला जलने लगे। और सर तेल तो इतना भर रखा है कि पता चला एसिडिटी होनी पक्की है, पक्की। सुनो ध्यान से, अनुजा पांच सब्जियों में बता रही थी कितने परसेंट सब्जियां खराब हैं। राम ये बता रहा था कि कितनी, तो वो परसेंटेज में बता रही थी कितने परसेंट खराब है। राम बता रहा था कि पांच में से कितनी सब्जी खराब है। ये लखन तो अलग ही लेवल पे है, ये डिफेक्टिव्स नहीं ढूंढ रहा है। डिफेक्टिव्स होता है कि पांच में से कितनी सब्जियां खराब हैं, ये डिफेक्ट्स ढूंढ रहा है, डिफेक्टिव नहीं ढूंढ रहा है। डिफेक्टिव सब्जियां थी, ये सब्जी डिफेक्टिव है, वो सब्जी डिफेक्टिव है, ये तो एक ही सब्जी में डिफेक्ट्स ढूंढ रहा है। इस सब्जी में पनीर नहीं है, मटर पनीर बोल के मटर मटर खिला रहे हैं सर, इसमें मिर्च ज्यादा है, इसमें ऑयल ही ऑयल भर रखा है। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, एक सब्जी में डिफेक्टिव्स ढूंढ रहा है या डिफेक्ट्स ढूंढ रहा है? सोचो जरा, दिमाग लगाओ, क्या ढूंढ रहा है? डिफेक्ट्स ढूंढ रहा है बच्चों, डिफेक्ट्स। कौन सा चार्ट है? काउंट ऑफ डिफेक्ट्स। क्या है बच्चों ये? अगर मैं एन हटा दूं, <laughs> अगर मैं हटा दूं तो इसको नंबर हटा के क्या बोल सकते हैं, क्यों ना इसे काउंट ऑफ डिफेक्ट्स बोला जाए, काउंट ऑफ डिफेक्ट्स। तो क्या कहते हो, <laughs> कुछ मजा आया इसमें कि सर हाँ सर ये बात तो सही है। जैसे वर्नियर कैलिपर वाला और गो और नो गो गेज वाला क्वेश्चन बड़ा बढ़िया है। यहाँ पर ये जो अनुजा, राम और लखन है, ये कुछ अपनी अलग अलग बातें कर रहे हैं, ठीक है। मम्मी ने एक पूड़ी बनाते ही बोल दिया कि भैया तू तो हंड्रेड परसेंट पूड़ी गलत खराब बनाता है। ऐसे केस में पी चार्ट मत लगाओ भाई, सौ परसेंट सब मुझे क्यों बदनाम कर रहे हो, बताओ ना दुनिया को कि मैंने एक ही पूड़ी बनाई थी, एक पूड़ी खराब बनाई थी, है ना, एक ही बनाई थी, एक खराब बनाई थी, ये बताओ ना, लोग कम से कम सोचें कि यार हाँ दूसरी वाली सही। पहली पूड़ी कोई भी लड़का बनाएगा तो बेटा खराब ही बनाएगा, क्योंकि पेशेंस तो दिखाएगा नहीं, ऑयल गर्म होने नहीं देगा। पहली पूड़ी या पहला चिप्स या पहला पापड़ वो खराब करता ही करता है। समझ में बात आई क्या, है ना? तो ऐसी चीज़ है कि क्वालिटी को कैसे कंट्रोल करना है, कैसे इंप्रूव करना है, कैसे मेंटेन करना है, बहुत सारी बातें हम करेंगे। स्ट्रेटिफिकेशन मैंने आपको बताया, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा कंट्रोल चार्ट आपको बताया, पर आई होप कि आप आप इन चीज़ों को एंजॉय करने वाले हैं, ठीक है ना। और अभी भी आपने एंजॉय किया होगा कि हाँ सर ये तो रियल लाइफ कहानियाँ हैं, हम इन चीज़ों से इत्तेफाक रखते हैं, बिल्कुल रखते हैं। तो अभी के लिए मैं बस आपको इतना ही बोलूँगा बेटा, thank you so much. Get ready, get ready for the full course, ठीक है। और ध्यान से सुनो, जितना मज़ा आपको आज की कहानी में आया है उससे कहीं ज़्यादा मज़ा और कहीं ज़्यादा प्रैक्टिकल कहानियाँ, बहुत सारी कहानियाँ जो आपकी सोच डेवलप करेंगी quality management को लेके, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को लेके, ऐसी कहानियाँ हम लोग बातें करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। और पक्की बात है कि आपको क्वालिटी मैनेजर साथ साथ प्रोजेक्ट मैनेजर यहीं से बना के भेजना है। <laughs> सीधे जाओगे इंजीनियरिंग सर्विसेज में, जहां भी ज्वाइन करोगे आपको क्वालिटी और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑलरेडी आता होगा, वहां पर सीधे इंप्लीमेंट कर देना चाहते ही। मतलब लोग बल्ब है क्या है, लोग टेंशन में आ जाए, अरे यार ये नया सा लड़का आया है, नई सी लड़की आई है, ये इतने यंग माइंड है, ये इतना सारा कैसे इन्हें पता है। इतना सिखा दूंगा कि वहां लोग अचंभा करेंगे, यार इतना कैसे पता है इन लोगों को, समझे या नहीं। तो यहीं पर खत्म करते हैं। थैंक यू सो मच बच्चों, wish you all the best for your future examinations. मन लगा के पढ़ाई करो, धुआंधार पढ़ाई करो। Thank you so much.